इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे GLOBUS SPIRITS के बारे में, जिसने कि अपने क्वार्टर वन के नंबर्स को जस्ट अभी पब्लिश कर दिया है। तो चलिए देखते हैं इस बार ग्लोबल GLOBUS SPIRITS के नंबर कैसे रहे। तो कंपनी ने डिविडेंड बोनस या फिर स्प्लिट से रिलेटेड कोई भी अनाउंसमेंट नहीं करी है। तो कंपनी के एंड से सिर्फ और सिर्फ क्वार्टर वन को लेकर अनाउंसमेंट देखने को मिल रही, जिसमें कि कंसोलिडेटेड प्लस स्टैंडलोन रिजल्ट्स हैं along with the limited review reports. उसके अलावा अनदर कोई भी अनाउंसमेंट नहीं है। तो चलिए देखते हैं कंसोलिडेटेड नतीजे कंपनी के कैसे रहे। तो सारे फिगर हमें लैक्स में देखने को मिल रहे हैं, इन करोड़्स में हम लोग बात करने वाले हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर ले, क्योंकि रिजल्ट पब्लिश होते ही टाइम से अपडेट आपको इस चैनल पे मिल जाएगा। तो रेवेन्यू की अगर बात करें हम लोग, जो कि लास्ट ईयर क्वार्टर वन की अर्निंग्स, यहाँ पे आपको क्वार्टर फोर का डेटा और फर्स्ट कॉलम में क्वार्टर वन इस बार का है। तो रेवेन्यू 750 करोड़ से 886 पे आ गया, क्वार्टरली 780 से 886 पे। तो क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह काफ़ी अच्छा रेवेन्यू ग्रो हुआ है। देन उसमें आप अदर इनकम ऐड करेंगे तो आएगी टोटल इनकम, जो कि 752 से 887 पे आ गई ईयरली और 785 से 887 पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो टोटल इनकम भी आपको दोनों जगह क्वार्टर प्लस ईयरली बढ़ती हुई देखने को मिलेगी। देन डिस्कस करते हैं कंपनी के टोटल एक्सपेंसेस, यानी कि खर्चे कितने रहे, जो कि लास्ट ईयर क्वार्टर वन में 701 करोड़ के थे, वो इस बार 866 पे आ गए, और क्वार्टर फोर में 783 के थे, वो इस बार 866 पे आ गए। तो जिस तरीके से इनकम बढ़ी, कंपनी के एक्सपेंसेस भी क्वार्टर प्लस ईयरली बढ़ गए। देन डिस्कस करते हैं कंपनी को टोटल प्रॉफिट या loss for the period after all the adjustment कितना हुआ। तो लास्ट ईयर जो प्रॉफिट था कंपनी को वो 38 करोड़ का था, वो इस बार 15 करोड़ पे आ गया। तो साल दर साल एक बड़ी गिरावट है प्रॉफिट में, जबकि इनकम कंपनी की बढ़ी है। ड्यू टू हाई एक्सपेंसेस इस बार प्रॉफिट डाउन देखने को मिल रहे हैं। क्वार्टर फोर में सेवन लाख के प्रॉफिट थे, वो इस बार 15 पे आ गए। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो बहुत ही मैसिव नंबर है, बट साल दर साल बेसिस पे एक बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है। और मार्केट एस्टिमेट किसी भी ब्रोकर ने इस कंपनी पे नहीं दिया था, ना ही आपको कहीं देखने को मिलेगा। सेम रिफ्लेक्शन ईपीएस में, ईयरली प्रॉफिट डाउन है तो ईपीएस भी आपको आधे से कम पे आता हुआ देखने को मिल रहा है, जो कि 13 से कम होकर 5.31 पे आ गया। क्वार्टरली प्रॉफिट अच्छे ग्रो किए तो 0.03 से 5.31 पे। तो ओवरऑल दोस्तों रिजल्ट्स कुछ खास नहीं है, साल दर साल की परफॉर्मेंस काफ़ी ख़राब इस बार देखने को मिल रही है। तो बिल्कुल मार्केट का भी एक नेगेटिव रिएक्शन होगा इस पर। तो आपके पास कितने शेयर्स हैं GLOBUS SPIRITS के, कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।